यह फेरी क्रोस आइलेंड है अपने अकार में यह एक वर्ग मिल से थोड़ा अधिक है और यहाँ एक चीनी सैने अड़ा है यह आइलेंड दस हजार फीट लंबी हवाई पट्टी एक उन्नत रडार स्टेशन एक मिसाईल लक्षा प्रणाली और लगभद 200 सैनेकों से लेस है लेकिन मजे की बात यह है कि 4 साल पहले फेरी क्रोस आइलेंड जैसी कोई चीज थी ही नहीं दरसल दक्षन चीन सागर में अन्ने 6 चीनी सैने ठिकानों को निर्मान किया गया है जो मानव निर्मित आइलेंड पर इस्थित है अगर आप 2014 में सैटिलाइट से लेगे इस तस्वीर को देखोगे तो आप इस पैटनी नामक इस द्वीप सम्हों के आसपास बड़े बड़े चीनी जहाजों का एक जमावड़ा पाऊगे इस तस्वीर में यह जहाज बड़ी तेजी से रेत और चट्टानों को समुदरी भित्ती के चारो ओर इकठा करने में जुटे हैं दरसल वे द्वीपों को निर्मान कर रहे हैं और फिर एक साल से भी कम समय के बाद इन ही मानव निर्मित आइलेंड्स पर चीन बंदर गाहों, हवायड़ों और इमारतों की एक शंखला खड़ी कर चुका था और तब दुनिया की नजर इस ओर गई ना सिर्फ आज, बलके पूरे मानवी हास में ये जगह दुनिया की सबसे महत्पून सागरी ये स्थलों में से एक रही है नाम है साउथ चाइना सी या दक्षणी चीन सागर साउथ चाइना सी अविस्त्वसनिय रूप से प्राकर्तिक संसाधनों से सम्रुथ है जिसमें 1100 करोड बैरल कच्चा तेल 190 लाग करोड घनफ्री प्राप गैस और दुनिया भर का लगवक 10 पत्रिशत मचली उधा मिल है और सबसे महत्वपूर दक्षिनपूर एसिया के आर्थिक बाजार को आधार प्रदान करने वाला और दुनिया भर में जल्पोतों से होने वाले व्यापार का लगवक 30 पत्रिशत भी इसी सागर के रास्ते होता है देखा जाए तो यह एक अत्यन्त महत्वपूर स्ट्रेटेजिक जल्पोतों है और वर्तमान में पांच देश इसके अलग-अलग हिस्सों पर अपना दावा करते है अधिकांस देश सेयुक्तराष्टर के सागरी नेमों के चार्टर यूएन क्लॉज को अपने दावे का अधार बनाते है जिसके नुसार एक देश का स्थानी जल्पोतों तर से 200 मिल तक होता है तकनिकी भासा में से एक्स्क्लूसिव एकनोमिक जोन या EEZ कहते है सबध्ध देशों का उनके अपने EEZ के दाएरे में फैले सभी संसाधनों वजल्पयापार पर पूर्ण अथिकार होता है जैसे उधारण के तौर पर व्यतनाम के तट से 200 मिल दूरी तक के जल्शेत्र में कोई भी तेल पाया जाता है तो इस पर व्यतनाम का मालिकाना हक होगा लेकिन कोई शेत्र जो किसी भी देश के EEZ में नहीं है उसे अंतराष्टी जल्शेत्र के अंतरगत माना जाता है और इस शेत्र को UN कलॉज के नुसार सभी देशों को साचह बांटना होता है अब दक्षिण चीन सागर में चीन को छोड़कर हर देश इस 200 मील EEZ के नियमों का अपने हितनों प्योग करता है और चीन 15 वी सताबदी में किये गे नौसेना विहानों के अधार पर इस पूरे सागरी शेत्र पर ही अपना एतिहासिक दावा करता है जिसे चीन ने नाम दिया है 9-Line दुतीविस युद्ध के समय जापन जिसने इस पूरे शेत्र को जीता था युद्ध के बाद उसने इस पूरे शेत्र को खो भी दिया चीन ने सी मुके का फाइदा उठाया और नक्से पर कालपने क्रेखाएं सजा कर इसे 9-Line का नाम दे दिया और तुरंत साउच चाइना सी के लगुन नभेखत हिस्से पर अपना दावा पेज कर दिया जब सेयुद्ध रस्ट ने 1973 में 200 मील ईही जैट सिद्धानत की स्थापना की तब चीन ने ऐसे लेकर कोई हामी नहीं भरी और अन्य देशों के दावों की अन्देखी करते हुए अपनी सीमाओं को भी स्पस्थ नहीं किया इस प्रैटली दीप समूह जो भोगलिक और प्रतीकात्मक दोनों रूप से दक्षन चीनसागर का दिल माना जाता है जिस पर कोई रहता भी नहीं है वरतमान में इस पर चीन, वियतनाम, फिलिपिन्स और मलेसिया सब ही अपना दावा करते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि कोई भी देश जो अपने ई-ई-जैड में इस प्रैटली दीपों को सामिल करने में सफल हो पाता है तो वह इसके आसपास के शेत्र पर इसे सधिकार हांसल कर लेगा लेकिन वैधानिक रूप से प्रवाल भित्नी और बालू से निर्मेत इस निर्जन धेर पर किसी का भी दावा बहुत मुश्किल है इसलिए देशों ने अपने दावे वाले आईलेंड्स पर इमारतों और बंदर गाहों के धांचे खड़े कर कुछ लोगों को यहां बसा भी दिया है लेकिन चीन इस समुचे स्प्रेटली आईलेंड्स के समुच को अपना मानता है और अन्य देशों के निर्माण को अबैर करार देता है अब चीन द्वारा नई कृत्रिम दीपों का निर्माण और वहां सैने ठिकाने स्थापित करने से पूरे विवाद को नया ही रूप मिल गया है इस सब के बाद सेयक्तराज अमेरिका जापान और भारत ने समुद्दे पर गौर्ग दिया है आनके इन देसों का इस शेतर पर अपना कोई दावा नहीं है लेकि फिर भी दुनिया की अकेली महासक्ती के तमगे वाले अमेरिका ने इस इलाके की सुरक्षा के लिए अपनी विशाल नौसैना को गस्त पर लगा दिया है चीन इस शेत्र में अमेरिकी उपस्तिती को अपने घर में अतिकरमन के रूप में देखता है जब एक अमेरिकी विद्धुण सक जलपोत, चीन द्वारा मानव निर्मित द्वीप से सिर्फ बारह मीर की दूरी पर था तब तम तमाई चीन ने भी अपने विद्धुनसक जलपोत और एक निगरानी बोट को चेतावनी के लिए भेजा चीन इन द्वीपों का निर्मान आसपास के शेतर में निंतरण बढ़ाने के लिए कर रहा है जो कि एक सोची समझी सामरिक रणनीती का हिस्सा है जिसे नाम दिया गया है कैबेज स्टेटजी हिंदी में कहें तो गोभी रणनीती इस रणनीती के तहट किसी द्वीप या छेतर के चारों तरफ ज्यादा से ज्यादा जहाजों का जमाबड़ा खड़ा कर दिया जाता है जो किसी गोभी जैसा देखता है 2013 के मई में चीन अपने कई जहाजों को आइंगिन शोल नामक आइलेंड पर भेजा जो फिलिपिन से सिर्फ 105 समुद्री मिल दूर है और उसके EEZ में आता है फिलिपिन्स के आठ सैनिक वहां तैनाते गोभी रणनीती के दह चीन ने आइंगिन दूर को चारों तरफ से गस्ती जहाजों विद्धुनसक जलपोतों एवं मशली पगड़ने की नावों से नाका बन ली कर फिलिपिनों के लिए पहुँचने वाली भोजन एवं रसी पापूर्थी को बंद कर दिया अपने स्वयम के मानव निर्म में दूर्बों का निर्माण करके चीन मुल्धन नौस्टैनिक अड़नों का निर्माण कर रहा है जितने अधिक दूर्ब उतने ही अधिक जहाज और उतने ही अधिक शितर पर धीरे धीरे दावा और फिर नियंत्रग चीनी रणनीती का हिस्सा है चीन इस पैटली दीब समू में इस गोभी रणनिती का उपयोग करते हुए अपने अधिकार को बढ़ाता जा रहा है साथ ही किसी बड़े संखर्स की संभावना से भी बशने की कोसिस करता रहा है लेकिन विवाद गहराता ही जा रहा है सभी देश अपने दावे वाली जल सीमा में सक्रिय रूप से दूसरे देशों के मचवारों या अन्नी अतिचरों को ग्रफतार कर ही रहे थे तब ही 2015 में चीन ने एक कदम आगे बढ़कर अपने दावे वाले यानि लगबग पूरे साउच चाइना सी वाले हवाई शेत्र में जहाज उड़ाने के लिए चीन से अनुमती लेने की अन्यवारता थोपने की कोसिस की है अपजीन सार्गिन निक रूप से यही कहता है कि इस शेत्र में उसकी कोई सैन्यवादी मिलसा नहीं लेकिन उसके काम इसके विपरीध ही सारा करते हैं और तनाव को निरंतर बढ़ा ही रहे अमेरिकी राष्ट पत्री टरंप के निकटतम सलाकार स्टी बैनन जो सयुक्त राष्ट स्रक्षा परिसत के अमेरिकी परतनीदी है के अनुसार मैं नौसेना अधिकारी के तोर पर वहाँ तैनाथ था मैं समझता हूँ कि दक्षिन चीन सागर में अमेरिका और चीन का युद लगभग निश्चित है अभी नहीं तो अगले पाथ से दस सालों में और इस संबंद में मुझे कोई संदेय नहीं है हाला के अभी विवाद कानूनी और राजनेक गल्यानों तक ही बना हुआ है जो कभी कबार मामूली जड़पों में भी दिख जाता है जुलाई 2016 हेग इस्थाई मध्यस्तदा न्यायले ने फिलिपिन्स वा चीन के मद्ध हुए विवाद में फैसला फिलिपिन्स के पक्ष में दिया लेकिन चीन ने इस फैसले को पूरी तरह दरकिनार करते हुए अपना मनमाना रवया जारी रखा हुआ है इसके बाद अमेरिका ने भी एक इसपस्थ सा वयान देते हुए दोनों देशों के साथ मिलकर विवाद निवारण करने एवं दावों के इसपस्थी करण की बात की जिसका मतलब ये निकाला जा रहा है कि मुन्ना मूते हैं मुन्ना ही पानी डालेंगे हमें कोई मतलब नहीं है इससे बास्तेम में जैसे ही संगर्स बढ़ा और अंतराष्टी अदालत ने इसमें सामिल हुई अमेरिका एक पेचीदा हालत में फस गया जहां एक और अमेरिका और चीन दोनों ही आपस में युद्ध नहीं चाहते वहीं दूसरी दरफ अमेरिका अपने मित्र देसों को विस्तारवादी चीन के सामने अकेला भी नहीं छोड़ सकता अब तक तो अमेरिका गस्त जारी रखकर इस्तिती को सम्हाले हुए है लेकिन संभावना यह भी है कि चीन दोरा साउच चैना सी में हवाई पहचान शेतर घोसित करने की स्तिती में यहां अमेरिकी लड़ा को विमान उड़ाने भरके चीन के सामने चुनोती पेस करेंगे फिलाल तो चीन से बिना किसी युद्ध में उल्जे ये परतीकात्मक तरीके ही बहतर विकल्प के तोर पर नजार आते हैं हाँ अब तक के विवादों में दक्षन चीन सागर का शेतर हिंसक नहीं हुआ लेकिन जिस गती से यहां के देश अपने अपने दीपों के निर्मान सेना की संख्या में बढ़ोत्तरी और एक दूसरे को उकसाने में लगे हैं उससे यह स्थान कभी भी दूसरा मिडिलिस्ट बन सकता है अगर चीन इस विवाद में हाभी हुआ तो भारत के खिलाफ चीन की स्ट्रिंग आफ पल्स या कहें घेरे की रणनीती को मजबूती मिलेगी